दोस्तों, पंजाब में खालिस्तान समर्थक लगातार पैर पसार रहे हैं, ऐसा हम नहीं कह रहे हैं, बल्कि पंजाब से सामने आ रही तमाम तस्वीरें इस बात को बयां कर रही हैं, ऐसा कह रही हैं। वारिस पंजाब दे, ये जो संगठन है दोस्तों, इसके प्रमुख अमृतपाल सिंह और उनके तमाम समर्थकों ने पंजाब के अमृतसर में उत्पात मचाया है। कई खबरों में अमृतपाल सिंह को खालिस्तान समर्थक के तौर पर अंकित किया गया है, कई खबरों में कट्टरपंथी के तौर पर अंकित किया गया है। लेकिन आज अमृतपाल सिंह की चर्चा इसलिए हो रही है दोस्तों क्योंकि इस शख्स के साथ-साथ इसके समर्थकों ने आज पंजाब के अमृतसर के पुलिस स्टेशन पर धावा बोल दिया। इसके समर्थक तलवार और बंदूक लेकर हजारों की तादाद में अजनाला पुलिस थाने पहुंचे और पूरे पुलिस स्टेशन पर इन लोगों ने कब्जा कर लिया। बताया जा रहा है पुलिस स्टेशन के अंदर घुसे थे तलवार बंदूक लेकर। जो भी तस्वीरें, जो भयावह तस्वीरें सामने आ रही है पंजाब से, वो आपको इस खबर में हम दिखाएंगे दोस्तों। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं the Nation. दोस्तों, पंजाब में खालिस्तान समर्थक एक्टिव हो गए ऐसा लग रहा है, जो अपना अलग राष्ट्र बनाना चाहते हैं, काफी समय से उस अलग राष्ट्र की मांग कर रहे हैं। इस बार फिर एक, एक बार दोस्तों, वारिस पंजाब दे ये जो संगठन है, इसने कुछ ऐसी ही मांग की है। मगर इसके अलावा जिस तरह से पंजाब में एक मुद्दे को लेकर तहलका मचा उसने वाकई देखिए चौंका दिया है। वो मुद्दा एक गिरफ्तारी को लेकर था और वो जो गिरफ्तारी है वो उस शख्स की थी जो कि अमृतपाल सिंह का बहुत करीबी माना जाता है। अमृतपाल सिंह का पूरी खबर में हर तरफ जिक्र है दोस्तों। साथ ही पंजाब में भी इस वक्त वो चर्चा का विषय बना हुआ है, लेकिन क्यों, ये सवाल है। सिर्फ आज के मामले की ही वजह से वो चर्चा का विषय नहीं बना, बल्कि इससे पहले भी वो चर्चा में आ चुका है। और कैसे इससे पहले अमृतपाल सिंह का नाम देश के गृह मंत्री, या दोस्तों देश के माननीय गृह मंत्री अमित शाह जी को धमकी देने के मामले में सामने आ चुका है। हालांकि इसने जो कहा था वो हम आपको आगे इस खबर में बताने वाले हैं, मगर उससे पहले ये पूरा मामला क्या है, ये हमला कहां हुआ है और क्यों हुआ है, इस बात को समझने की जरूरत है, तो आपको समझाते हैं। दोस्तों, बिना देर किए आपको बता दूं कि वारिस पंजाब दे जो संगठन है, इसके प्रमुख अमृतपाल सिंह के करीबी लवप्रीत तूफानी की गिरफ्तारी करने का जो विरोध है, इसके लिए जितने समर्थक हैं वहां पर इकट्ठा हो गए। अजनाला थाने के बाहर बड़ी संख्या में अमृतपाल के समर्थन में निहंग तलवारों के साथ ये सब सबके सब पहुंचे। इस दौरान पुलिस से उनकी धक्का मुक्की हुई। आपको जरा इस तहलके का वीडियो दिखाना चाहेंगे, सबसे पहले वीडियो देखिए दोस्तों।
ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਦੇ ਸੱਦੇ ਤੇ ਵੱਡਾ ਇਕੱਠ ਹੋਇਆ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਦਾਖਲ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਅਜਨਾਲਾ ਥਾਣੇ ਅੰਦਰ।
ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਦਾਖਲ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ।
तो जैसा आपने वीडियो में देखा होगा कि किस तरीके से इन समर्थकों ने पुलिस चौकी और पुलिस वालों पर हमला कर दिया। जैसे खबरें सामने आ रही है, खबरों का यही कहना है दोस्तों कि बहुत सारे पुलिसकर्मी इस पूरी घटनाक्रम में घायल हुए हैं। बीबीसी की खबर कहती है कि अमृतपाल सिंह ने अपने समर्थकों के साथ गांव जल्लूपुर खेड़ा से अजनाला थाने की ओर पदयात्रा शुरू की थी। उनके समर्थक को उन्होंने ही बुलाया था। तमाम जितने समर्थक हजारों की तादाद में पुलिस स्टेशन पर हमला करने के लिए पहुंचे दोस्तों, सैकड़ों हजारों की तादाद बताई जा रही है, उन सभी समर्थकों को अमृतपाल सिंह ने ही बुलावा भेजा था, ऐसा बताया जा रहा है। अब इन साहब के जितने समर्थक हैं ये कई जगहों पर बैरिकेड्स तोड़ते हुए आगे बढ़ते रहे। कई बार पुलिस पर आ, हमला किया, समर्थकों के बीच पुलिस के बीच झड़प हुई। बीबीसी की खबर में यह भी बताया गया है, अमृत अमृतपाल सिंह का बयान भी छापा गया है दोस्तों, जिस बयान के मुताबिक अगर उस बयान की बात करेंगे तो अमृतपाल सिंह ने मीडिया से बातचीत में यह कहा है कि हमारे साथी के खिलाफ राजनीतिक मंशा के साथ एफआईआर दर्ज की गई है। इनको लगता है कि हम कुछ करने लायक नहीं हैं। अगर वो एक घंटे के भीतर केस को रद्द नहीं करते हैं तो कुछ यहां होगा, उसके लिए प्रशासन जिम्मेदार होगा। ये चेतावनी भी समझ समझी जा सकती है, धमकी भी समझी जा सकती है। दैनिक भास्कर की खबर की माने दोस्तों तो पंजाब पुलिस पर इतने लोगों के दबाव के बाद उन्हें आरोपी को रिहा करना पड़ा और रिहाई का ऐलान हो गया। अमृतपाल ने ही समर्थकों से गुरुवार सुबह 11 बजे अजनाला पहुंचने के लिए कहा था, जैसा ये खबर कहती है। इसके बाद यहां भीड़ इकट्ठा हो गई, माहौल गंभीर हो चला। माहौल की गंभीरता को भांपते हुए पुलिस भी एक्टिव हो गई। अमृतपाल के पहुंचने से पहले उसके समर्थकों को उठाना शुरू कर दिया। इसी से माहौल गरमाया दोस्तों, और उसी के बाद ये जितने भी लोग हैं इन लोगों ने पुलिस स्टेशन पर धावा बोल दिया। आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगी कि अमृतपाल सिंह, उसके साथी तूफान सिंह समेत कुल 30 ऐसे लोग हैं जिनके खिलाफ मामला दर्ज है। अब मामला किस आ, उसमें दर्ज है ये भी आपकी जानकारी में होना चाहिए कि आखिर इन 30 लोगों पर गिरफ्तारी की तलवार क्यों लटक रही है। और ये जो लोग हैं इन्हीं में तूफान नाम का वो शख्स भी था जिसको जिसकी गिरफ्तारी हुई थी और जिसके जिसको जिसकी गिरफ्तारी को रद्द करने के लिए ये लोग सड़कों पर उतर आए। तो फिर वो मामला क्या था वो समझिए दोस्तों। खबर कहती है कि इन सबने अमृतपाल के खिलाफ सोशल मीडिया पर जो एक पोस्ट किया गया था, वो पोस्ट जिसने किया उस पोस्ट पर टिप्पणी करने वाले एक युवक को किडनैप करने के बाद उसे बुरी तरीके से पीटा गया। यानी अमृतपाल सिंह के समर्थन में एक पोस्ट किया गया, उस पर एक युवक ने टिप्पणी की और उस युवक को पहले किडनैप किया इन लोगों ने, उसके बाद उसको बुरी तरीके से पीटा गया। इसलिए इसके साथी की गिरफ्तारी हुई थी, जिसे बचाने के लिए इतना बड़ा बवाल खड़ा किया गया। शुरुआत में आपको मैं बता रही थी दोस्तों कि अमृतपाल सिंह हाल ही में सुर्खियों में आया था। वो तब सुर्खियों में आया था जब इस शख्स ने गृह मंत्री अमित शाह को धमकी दी थी। अब उस धमकी की जो जिक्र है उस धमकी का वो मैंने शुरुआत में किया था, लेकिन मैंने आपको बताया नहीं था कि धमकी क्या दी गई थी। इस वक्त आपकी स्क्रीन पर आपको मैं दैनिक भास्कर की ही खबर दिखा रही हूं। ये खबर उस धमकी को बयां करती है दोस्तों जो इसके द्वारा दी गई थी। इसमें कहा गया है कि अमृतपाल ने मोगा जिले के बुद्ध सिंह वाला गांव में यह कहा था कि इंदिरा ने भी हमें दबाने की कोशिश की थी, क्या हश्र हुआ, अब अमित शाह अपनी इच्छा पूरी करके देख ले। यानी सीधे तौर पर अमित शाह को धमकी दी गई थी। अब आप देख सकते हैं कि अपने साथी को छुड़ाने के लिए किस लेवल पर प्रदर्शन किया गया है। साथ ही इन लोगों के हाथ में तलवारें, बंदूकें थी, जो और भी ज्यादा भयावह मंजर है। बताया ये जा रहा है कि कई पुलिसकर्मी इस पूरी घटना में घायल हुए हैं। ऐसे में इन लोगों के खिलाफ क्या एक्शन लिया जाएगा दोस्तों, ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि अमृतपाल सिंह ने खालिस्तान राष्ट्र बनाने की बात भी मीडिया से कही है। टाइम्स नाउ की रिपोर्ट के मुताबिक अगर हम टाइम्स नाउ रिपोर्ट की बात करेंगे दोस्तों, तो उसमें भी अमृतपाल सिंह का एक एक बयान दर्ज है, जहां उसने यही कहा है कि आप किसी भी चीज को टैबू नहीं कहते तो आप खालिस्तान को टैबू क्यों कहते हैं, खालिस्तान अचानक से खतरा क्यों बन जाता है। अगर दो विचारधारा वाले लोग एक साथ नहीं रह पा रहे हैं तो उनको अलग रहना चाहिए और इसीलिए हम मांग कर रहे हैं कि हमें खालिस्तान राष्ट्र चाहिए, इसमें बुराई ही क्या है। तो ये टाइम्स नाउ की बातचीत में सब कुछ अमृतपाल सिंह ने कहा है दोस्तों। टाइम्स नाउ की रिपोर्ट के मुताबिक उसने इस मांग को कई दफा दोहराया है। हालांकि अगर पंजाब पुलिस का पुलिस की बात करेंगे तो उनका कहना है कि इस पूरे मामले की जांच के लिए एसआईटी का गठन किया जाएगा, पर क्या उसके बाद कार्यवाही हो पाएगी? अभी आप देख सकते हैं कि एक शख्स की गिरफ्तारी पर इतना बवाल मचा, हजारों की तादाद में लोगों ने पुलिस स्टेशन पर हमला कर दिया, पुलिस वालों पर हमला कर दिया। अगर आगे जाकर इस पूरे मामले में कोई कार्यवाही होती है तो वो कितनी सुरक्षित है, ये सवाल है। ये अभी भी एक सवाल है दोस्तों। इसका जवाब कब तक मिलता है ये तो हम भी नहीं कह सकते, लेकिन जैसे ही मिलेगा हम फिर हाजिर हो जाएंगे। बहरहाल दोस्तों, इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।